हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Natural Life में। दोस्तों, आज जो टिप्स मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ वो बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है और आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएंगी। ये जो टिप्स है इसे बनाने के लिए आपको एक भी पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है और ये चीज़ें बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल हैं।
गाइस, आज की मेरी पहली टिप है इस हुक को लेकर। अक्सर इस तरीके के हुक हम घर में कई सारी जगह पर यूज़ करते हैं और क्या होता है ना कि ये देखिए, ये इसका जो पीछे का हिस्सा है वो यहीं पर दीवार में चिपका रह गया है और ये यहाँ से निकल आया है। अक्सर ऐसा ही होता है। तो इसे अगर आप फिर से यूज़ करना चाहते हैं और चाहते हैं कि ये कभी ना निकले तो उसके लिए बहुत ही अच्छी टिप मैं आपसे शेयर करूँगी। आपको क्या करना है, आपको लेना है फेविकॉल और किसी भी चीज़ से आप फेविकॉल इस तरीके से ले लीजिए और फिर इसे हम यहाँ पर चिपका लेंगे पीछे की साइड। पूरे में अच्छे से हमें फेविकॉल को अप्लाई कर लेना है और उसके बाद उसके बाद हम यहाँ पर देखिए अच्छे से इसे फिक्स कर लेंगे। अब इसके ऊपर 12 घंटे तक हमें कुछ भी हैंग नहीं करना है। वैसे तो 2-3 घंटों में भी ये अच्छे से फिक्स हो जाएगा, लेकिन अभी ये देखिए हैंग करेंगे तो इस तरीके से पूरा नीचे फिसल जाएगा फेविकॉल, तो इसे हमें अच्छे से सूखने देना है। इस तरीके की वॉल में तो ये अच्छे से चिपक जाएगा, लेकिन अगर हम टाइल्स में इसे चिपका रहे हैं तो ये पूरा सरक जाता है। तो इसके लिए मैं इस तरीके की एक टेप लूँगी, आप यहाँ पर सेलो टेप भी ले सकते हैं और हम यहाँ पर इसे चिपका देंगे। बस इसे हम 12 घंटे तक रहने देंगे, उसके बाद इस टेप को हम निकाल देंगे। तो आप जो भी हैंग करेंगे 2 से 3 किलो तक का वेट ये आराम से रह पाएगा और ये बिल्कुल भी नहीं फिसलेगा। और इस तरीके के जो हुक होते हैं ना, वो हम बाथरूम में, वार्डरोब में, किचन में, कहीं पर भी हैंकी हैंग करने के लिए वॉश बेसिन के पास बहुत सारी जगह पर यूज़ करते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल भी होते हैं। पर अक्सर ये निकल जाते हैं, तो आप इस तरीके का जुगाड़ कर सकते हैं। बहुत ही इजीली ये यहाँ पर फिक्स हो जाएगा और ये कभी नहीं गिरेगा। हम जब भी मेडिसिन लेने के लिए या फिर कोई भी ट्रीटमेंट के लिए हॉस्पिटल जाते हैं तो अक्सर इस तरीके की फ़ाइल हमें प्रोवाइड की जाती है और एक बार विजिट करने पर भी इस तरीके की फ़ाइल दी जाती है और वह बाद में तो एकदम बेकार होती है, वो घर में वेस्ट ही पड़ी हुई होती है। तो इस फाइल का मैं आपको बहुत ही अच्छा सा इस्तेमाल बता रही हूँ। आप चाहें तो इसे ऐसे ही इस्तेमाल कर सकते हैं, इसके अंदर बिजली के बिल रख सकते हैं या फिर और कोई भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट है तो आप इसे यहाँ पर रख सकते हैं स्टोर करके।
और आप चाहें तो इसे डेकोरेट भी कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने अपनी एक कुर्ती का बचा हुआ जो फैब्रिक था उसे लिया है। आप यहाँ पर कोई भी फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं, पुरानी कुर्ती के भी अच्छे कलर डिज़ाइन है तो वो भी आप ले सकते हैं। अब देखिए क्या करना है कि फैब्रिक को हम इस तरीके से फाइल रख कर पहले फोल्ड कर लेंगे तो कितना हमें चाहिए वो मेज़रमेंट मिल जाएगा। उसके बाद फाइल को हम ऊपर रख देंगे और इस तरीके से मार्क कर लेंगे। मार्क करने के बाद जहाँ पर हमने मार्किंग की है वो हम कट कर लेंगे। तो ये देखिए, ये मैंने फैब्रिक को कट कर लिया है। अब इसे हम इस तरीके से फाइल के ऊपर ओपन करके रखेंगे। सेट करना है अच्छे से।
अब मैं यहाँ पर जो फैब्रिक गम आता है उसका इस्तेमाल करूँगी। आप फेविकोल का भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो ये फैब्रिक गम है उसे मैं यहाँ पर फाइल के ऊपर अच्छे से अप्लाई कर लूँगी। ये जो फैब्रिक गम है वो आपको कोई भी स्टेशनरी शॉप पर भी मिल जाएगा और टेलरिंग मटेरियल की शॉप होती है जहाँ पर धागे, बटन सब कुछ मिलता है, उस शॉप पर भी आसानी से मिल जाएगा। तो इसे आपको पहले इस तरीके से पूरे में अप्लाई कर लेना है और फिर उसके बाद हम जो कपड़ा है उसे यहाँ पर ऊपर लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने ये पूरे में अच्छे से लगा लिया है। अगर साइड साइड पर भी लगाएंगे तो भी ये अच्छे से हो जाएगा, लेकिन मैंने पूरे में इसे लगा दिया है ताकि ये अच्छे से पूरा कपड़ा चिपक जाए। अब इस तरीके से हम फाइल को टर्न करेंगे और यहाँ पर जो इसका साइड का हिस्सा है वहाँ पर भी मैं फैब्रिक गम अप्लाई करूँगी और यहाँ पर भी हम इस जो कपड़ा हमने लिया है उसे लगा लूँगी। उसके बाद यहाँ पर भी देखिए जो सेकंड साइड है वहाँ पर भी पूरे में हम ग्लू को अप्लाई कर लेंगे और यहाँ पर भी हम फैब्रिक को अच्छे से सेट कर लेंगे। फैब्रिक मैंने हल्का सा थोड़ा सा ही एक्स्ट्रा लिया था, तो देखिए अब चिपकने के बाद ये साइड में दिख रहा है, तो बस अब इसे हम कट कर लेंगे ताकि चिपकाने में आसानी रहती है, इसलिए मैंने थोड़ा सा एक्स्ट्रा लिया था। आप चाहें तो एक्स्ट्रा ले सकते हैं और आप पूरा भी ले सकते हैं। तो ये देखिए एक साइड पर अच्छे से हमारा कपड़ा चिपक गया है। अब हमें दूसरा इस तरीके का कोई भी कपड़ा लेना है, तो मैंने एक प्लेन कपड़ा लिया है अंदर के लिए, तो आप कोई भी कलर ले सकते हैं और प्लेन ले तो ज़्यादा अच्छा लगेगा, नहीं तो प्रिंटेड भी चलेगा। अब देखिए अंदर हमें इस तरीके से फैब्रिक को मिडल से फोल्ड करके रखना है और जो बीच का फंसाने का हिस्सा होता है वो मैंने निकाल दिया है। अब इस तरीके के मैं इसके सेंटर निकालूंगी जहाँ पर वो फंसाने का रोड है वहाँ पर, और फिर हमें यहाँ पर इसे एक हल्का सा पंचर करना है, बहुत ज़्यादा कट नहीं लगाना है, एकदम छोटा सा कट लगाना है। तो ये मैंने छोटा सा कट लगाया है। अब इसके बीच से हम इसे इस तरीके से डाल देंगे। तो ये देखिए ये यहाँ पर दोनों आ गए और बिल्कुल भी पता नहीं चल रहा है कि यहाँ पर हमने कट लगाया था। अब ये ऊपर इस तरीके से यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। अब हमें क्या करना है कि ये फिक्स हो जाएगा, उसके बाद साइड पर जो भी आ, साइड में कपड़ा है वो हर जगह पर ग्लू लगाना है और अच्छे से इसे चिपका लेना है। तो ये देखिए मैंने पूरे में ग्लू लगाकर इसे पेस्ट कर लिया है। तो ये बहुत ही अच्छे से हमारी फाइल बनकर रेडी हो चुकी है। तो आप यहाँ पर कोई भी चीज़ें लगा सकते हैं, जैसे कि लाइट बिल है या फिर बच्चों के रिज़ल्ट है या और कोई भी ज़रूरी डॉक्यूमेंट है, तो उसके लिए आप इस फाइल का यूज़ कर सकते हैं। कौन कहेगा कि ये वही पुरानी फ़ाइल है हॉस्पिटल वाली। बहुत ही अच्छी और बहुत ही ज़्यादा सुंदर महंगी वाली फ़ाइल हमारी बनकर रेडी है। अगर आप इस तरीके की फ़ाइल मार्केट में लेने जाएंगे तो ये बहुत ही ज़्यादा कॉस्टली होती है, लेकिन आप इजीली इसे एकदम फ्री में घर पर रेडी कर सकते हैं। तो कैसा लगा आपको ये आइडिया कमेंट करके ज़रूर बताना और अच्छा लगा है तो एक लाइक कर देना।
अब आती है नेक्स्ट आइडिया की बारी। तो उसके लिए मैंने ली है एक कायम चूर्ण की खाली बोतल। आप यहाँ पर कोई भी खाली बोतल इस तरीके की प्लास्टिक की है उसका यूज़ कर सकते हैं, या फिर खाली बोतल होते हैं पानी के उसका यूज़ भी कर सकते हैं। तो देखिए मैं सीज़र की हेल्प से इस तरीके से बोतल का ऊपर का जो हिस्सा है उसे कट करके निकाल दूँगी। उसके बाद यहाँ पर ये थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा है तो उसे भी अच्छे से मैं कट करके सेट कर लूँगी। अब मैंने यूज़ किया है एक पुराने सॉक्स का। ये एक ही सॉक्स मेरे पास बचा है, इसका जो दूसरा सॉक्स था मतलब दूसरी जोड़ी थी वो खो गया है। तो ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है, नया ही है। तो अगर आपके पास भी इस तरीके से कोई एक ही सॉक्स बच जाता है तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से। और ये देखिए मैंने इसका मेज़रमेंट लेकर इसके अंदर जो हमने बोतल कट की थी उसे डालकर फिर इसे कट कर लिया है जो भी एक्स्ट्रा था उसे। अब इस तरीके से मैं यहाँ पर फेविकोल का यूज़ कर रही हूँ। फेविकोल को मैं सॉक्स के ऊपर अप्लाई कर लूँगी और फिर इसे हम अंदर की तरफ फोल्ड कर कर अच्छे से पेस्ट कर लेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से हमें सॉक्स को यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। तो ये बहुत ही अच्छे से यहाँ पर फिक्स हो जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर ये हमारा एक ऑर्गेनाइज़र बनकर रेडी हो चुका है। आप इसे बच्चों की स्टेशनरी रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं या फिर किचन में स्पून या नाइफ़ रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप एज ए डेकोरेटिव आइटम भी इसमें फ्लावर लगाकर भी यूज़ कर सकते हैं। अब जो सॉक्स का बचा हुआ हिस्सा था वो है हमारी नेक्स्ट टिप। तो ये देखिए इस तरीके से हमें छोटे-छोटे टुकड़ों में इसे कट कर लेना है। तो ये देखिए एज ए हेयर बैंड भी आप इसका यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप इस तरीके की जो इलास्टिक होती हैं वो ऐसे ही हम रखेंगे तो वो पूरी खुल जाती है और पूरी ख़राब हो जाती है। तो आप इस तरीके से उसके ऊपर इसे लगा सकते हैं। उसके बाद ये देखिए मेरे पास लेस हैं, तो लेस के ऊपर भी मैंने सॉक्स के ये जो कट किए हुए हिस्से हैं ऑलरेडी पहले से लगा कर रखे हुए हैं। तो मैं इसी तरीके से लेस को भी रखती हूँ। इससे क्या होता है ना, जो भी चीज़ हम ऑर्गेनाइज़ करके रखते हैं ना वो सही से रहती है, पूरे में बिखरता नहीं है और पूरा सारा हमारा जो रखा हुआ होता है वो गंदा नहीं होता है। अच्छे से सारी चीज़ ऑर्गेनाइज होती रहती है और अच्छे से मिल जाती है। तो अक्सर इस तरीके से साड़ी की लेस हमारे पास होती है, साड़ी से निकाल कर हम रखते हैं और वो बहुत अच्छी डिज़ाइन की होती है, तो हमें लगता है कि कभी उसका इस्तेमाल करेंगे। तो आप इस तरीके से सॉक्स का यूज़ करके उसे अच्छे से सिक्योर करके रख सकते हैं। सो गाइस ये था हमारा आज का वीडियो। आई होप आज जो मैंने टिप्स आपसे शेयर की हैं वो आपको बहुत पसंद आई होंगी और आपके लिए यूज़फुल होंगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना और चैनल पर नए हैं तो SCBRIBE कर लेना। ऐसे ही और अच्छे से वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, खुश रहना। जय भारत।